क्वेलों बोट लोगों को फृंदम आ रही थी मस्टमμε करने में तो आज और इस वीडियो में मेंस चाह्प i 2 अधर नहीं होगा तो आजर आप आपका अभी तक अकाउंट नहीं है यह एम स्टॉक का और आप उपन करना चाहते हैं तो मैंने एक लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में आप उस लिंक में क्लिक करके आप डिमेट अकाउंट खुलवा सकते हैं इससे होगा क्या फ्रेंड्स इससे जो मुझे जो है तीन स और कॉल्स प्रवाइट करता हूं तो अगर आप मेरे लिंक से ओपन कराते हो तो आपको यहां फ्री में इस चैनल में आपको जोड़ लिया जाएगा एड्ड कर लिया जाएगा और अगर फ्रेंड्स आपने पहले ही ओपन करा लिया है अपना डिमेट अकाउंट तो कोई ब पिक है कि M-stock में fund एड कैसे करते हैं यह हम देख लेते हैं सबसे आपको यहां पर ऑप्शन दिख रहा होगा यह यहां पर उस पर आपको क्लिक करना है इसके बाद आपको फ्रेंड्स यह फंड ट्रांसफर का आपको एक option दिख रहा होगा उसमें आपको क्लिक कर देना है य अगर आप अभी कर जामाने में जी रहे हो और अःप टेडिंग कर रहे हो तो net banking of friends मजट है यह नेट बैंकिंग फ्रेंड्स जरूरी नहीं ही अपको टेरीडिंग में ही लगए का बहुत चीजों में आपको लगता है तो आप अपने नजजदी के जो आपका ब्रेंच है व पर यहां पर दिख सकते हैं यहां पर फिर फिर आपको आपको भी दाद přिख सकते हैं यहां पर पर क्या तो इसके बाद आपको पे पे आपको क्लिक कर देना है पे पे चलिए अब हम क्लिक कर देते हैं यहाँ फ्रेंस आपको दो आप्शन मिलता है एक यूजिंग एमजोन पे यूपी आई और फ्रेंस यूपी आईडिय से कि आपके पास गूगल पे है भीम है फोन पे है जितने भी पे है वो अगर आपके पास है तो उसका एक यूपी आईडिय रहता है फ्रेंस बोट लोगों फ्रेंस यूपी आईडिय पता नहीं होता है तो मैं आपको बताता हूँ जब आप पैसे लेंदेन करते हैं आपने UBI-ID से भैसे का आपके है Google पे है या फिल फोन पे है तो आप पैसे लेते हैं या फिर कोड में आप अगर प्रोफायल में जाओगे वी पैसे लेते हैं प्रोफायल आप देखोगे तो एक UPI ID होता है इसमें OK something something लिखा होता है इसे कि आपको SBI में है तो SBI कुछ आपका लिखा रहता है तो वैसे ही आपको उसमें जाने है और इसको copy कर लेना है copy कर लेने के बाद आपको friends यहाँ पर वो ID लिख दिना है friends और friends मैं आपको पता दूँ अगर आपका UPI ID से इसे Google पे है फोन पे है भीम है अगर आपका इससे नहीं हो पा रहा है तो अब मैं कहूंगा कि आप यह Amazon Pay का यूज़ कर सकते हैं अगर यह feel कर जाएगा friends तो यह 100% आपका यह काम करेगा जहां तक मेरा मुझका जहां तक मेरा experience है तो friends मैंने UPI ID डाल दिया है तो अब मैं Pay Now पे क्लिक करूँगा पिनाओं पे क्लिक करने के friends मुझे Fees Break Up जहां पे शोग कर रहा है इसमें Convenience Charge friends आपका 0 दिखा रहा है GST जिरो दिखा रहा है friends यह इसलिए दिखा रहा है friends अगर आप Net Banking यूज़ करोगे न तो वहां पे आपका कुछ चार्ज़ लिए जाएगा मतलब आपका अगर 100 पे ट्रांसफर करते हो तो 8-9 पे आपके यहां पे GST और Convenience Charge के नाम पे आपसे ले लिए जाएगे तो बेस्ट है कि आप UPI ID का ही यूज़ करो चलिए friends हम Continue and Pay पे क्लिक कर देते हैं उसके बाद friends आपको एक Notification आएगा देखिए आप कुछ दरी के बाद आपको एक Notification आएगा तो देख सकते हैं friends मुझे एक Notification आया है यहां पर यह देखिए friends इस पर आपको क्या करना है यहां पर आपको पे क्लिक कर देना है उसके बाद यहां पर यह जो आपको पैसा है आपको जो पैसा है आपके जो डिमेट एकाउंट है आपको प्रोसेस करना है और आपको जो फंड है आपको यहां पर पसंद आई होगी तो आपको यह वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रू कर दे और हां friends मैं एक option trading का स्रीज चालो करने वाला हूं जिसमें मैं beginning से option trading सिखाने वाला हूँ कि क्या-क्या गलतिया है इसमें नहीं करने चाहिए अगर आप beginner है तो इस channel का आप जरूर से subscribe कर ले फिर्ण से मिलते हैं next video में तब तक लिए बाई